Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम किसी भी दाल सब्ज़ी या ग्रेवी में डाल सके वैसी अदरक लहसुन की पेस्ट कैसे बनानी है वो देखेंगे। इस पेस्ट को बनाना एकदम आसान है और आज हम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ ये पेस्ट कैसे बनानी है और उसे लंबे वक्त तक स्टोर कैसे करना है वो देखेंगे। ये पेस्ट मार्केट में जो रेडीमेड अदरक लहसुन की पेस्ट मिलती है उससे कई गुना ज़्यादा फ्रेश भी होती है और टेस्ट में भी अच्छी होती है। अगर इस तरह पहले से ही इसे बनाकर आपने स्टोर की होगी तो दाल या सब्ज़ी बनाते वक्त आपका काम आसान हो जाएगा और आपका समय भी बच जाएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अदरक लहसुन की पेस्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम जितने लहसुन को छील लिया है। लहसुन को कैसे छीलते हैं उसका वीडियो मैंने पहले ही चैनल पे अपलोड किया हुआ है। उसमें मैंने लहसुन छीलने के तीन अलग अलग तरीके बताए हुए हैं। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी मैं लिंक दे दूँगी ताकि आप देख सकें। साथ ही में मैंने 200 ग्राम जितना अदरक लिया है, इसे मैंने धोकर छील कर बारीक काट लिया है। जब भी ये पेस्ट बनाए तो लहसुन हमें ज़्यादा लेना है और अदरक कम लेना है। साथ ही में मैंने एक बड़े चम्मच जितना नमक लिया है। नमक जो है वो प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, ये हमारी पेस्ट को काली नहीं पड़ने देगा और पेस्ट की सेल्फ लाइफ भी बढ़ाता है, तो नमक आपको ज़रूर ऐड करना है। फ्रेंड्स, लहसुन को तो हमें छील लेना है, पर अदरक को कैसे छील कर काटते हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इस तरह की जो मार्केट में अदरक की गांठें आती है उससे हम पहले तो छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। उसके बाद हमें इसे चाकू की मदद से छील लेना है। अदरक काटना सभी को आता होगा, लेकिन जो लोग बिगिनर हैं, नया-नया खाना बनाना सीख रहा है, उनके लिए मुझे यह स्टेप दिखाना पड़ रहा है ताकि वो भी अच्छे से सीख सके। तो पूरा अदरक इसी तरह से छील लेने के बाद इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। कभी भी अदरक हमें बिना छीले पेस्ट नहीं बनानी है। अदरक को काटने से पहले एक बार अच्छे से धो लेना है, फिर कपड़े पे सुखा लेना है। बिल्कुल भी वो गीला नहीं रहना चाहिए। अब एक मिक्सर जार के अंदर हम काटे हुए अदरक और लहसुन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एक ही बार में सारा ऐड नहीं करूँगी, थोड़ा सा मैं दूसरे बैच में पीसूँगी। तो थोड़ा सा लहसुन मैं ऐड कर देती हूँ क्योंकि एक ही बार में सब कुछ नहीं पीस पाएगा। अब जो एक टेबल स्पून जितना हमने नमक लिया था उसमें से अभी हम हाफ टेबल स्पून नमक डालेंगे और बाकी का नमक जब हम दूसरे बैच को पीसेंगे तब ऐड करेंगे। तो बिना पानी के ही इसे हम पीस लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिना पानी के मैंने इसे हल्का दरदरा रहे उस तरीके से पीस लिया है। एकदम हमें इसकी पेस्ट नहीं बनानी है। तो अब हम इसे एक डिब्बे में निकाल देंगे। आप चाहे तो इसे कांच के जो लिड वाले बाउल आते हैं उसमें भी रख के स्टोर कर सकते हैं, या तो फिर इस तरह के किसी भी कंटेनर में रख के आप इसे स्टोर कर सकते हैं।
सेम उसी तरह से जो बाकी का अदरक लहसुन है उसे भी हम सेम मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। जो बाकी बचा नमक था वो हम इस बार में पूरा डाल देंगे और सब कुछ बिना पानी के ही पीस लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे भी पीस लिया है। तो सेम कंटेनर में हम इसे भी ऐड कर देंगे। इस पेस्ट को कंटेनर में डालने के बाद एक बार हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो हमने नमक ऐड किया है वो सभी पेस्ट में बराबर मिक्स हो जाए। और पेस्ट को डिब्बे में एक सामान हमें फैला लेना है और फ्रिज में रख के आप इसे एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आपको किसी भी रेसिपी में इस पेस्ट का यूज़ करना हो तो तुरंत डिब्बे में से निकाल कर यूज़ करके तुरंत ही फिर से डिब्बे को आपको फ्रिज में रख देना है। तो एक महीने तक ना ही इसका टेस्ट ख़राब होगा और ना ही इसका रंग ख़राब होगा। इससे पहले भी मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट कैसे बनानी है वो भी चैनल पे बताया हुआ है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी भी मैं लिंक दे दूँगी। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएँ ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.